हेलो दोस्तों, welcome to my channel. आज मैं आपके पास लेकर आई हूँ एक टॉपिक अखरोट या walnut का, जो कि pregnancy में आपको खाना चाहिए या फिर नहीं खाना चाहिए। आपने सुना होगा कि pregnancy में walnut या अखरोट को नहीं खाना चाहिए और आपके डॉक्टर या न्यूट्रिशनिस्ट ने कहा होगा कि ऐसा कोई बात नहीं है, आपको walnut pregnancy में ज़रूर खाना चाहिए। तो पहले हम देखते हैं कि walnut के अंदर आखिर अच्छाई क्या है, कि इसको खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए, इस पर हम बहस कर सकें। पहले तो इसके अंदर प्रोटीन होता है, विटामिन ई होता है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी और ज़रूरी है, एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, आपकी, आपको रोगों से, आपको बीमारी से लड़ने में मदद करता है। इसके अंदर कुछ मिनरल्स होते हैं जैसे कॉपर है, जिंक है, फेरस मतलब आयरन है और मैग्नीशियम है, जो कि ब्लड के फॉर्मेशन के लिए, खून के बनाने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। इसके अलावा इसमें अल्फा लाइनोलेनिक एसिड होता है जो कि बहुत ही हेल्दी और एसेंशियल फैटी एसिड होता है। तो पहले हम ये बात करेंगे कि आपको walnut क्यों नहीं खाना चाहिए। देखिए, अगर pregnancy में आपने walnut ज़्यादा खा लिया या फिर कोई भी ज़्यादा चीज़, कोई भी चीज़ आपको एक अमाउंट से ज़्यादा नहीं खानी चाहिए, वो आपकी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती है। तो अगर आपने pregnancy में walnut ज़्यादा खा लिया तो आपको डायरिया हो सकता है, लूज़ मोशन, तो एक बड़ा सा पेट लेकर आप दिन भर जो है टॉयलेट की तरफ दौड़ती नजर आएंगी। फिर आपको एनीमिया हो सकता है, अगर आपने बहुत ज़्यादा जो है खा लिया तो आपके खून की कमी हो जाएगी और खून की कमी होना आपके बच्चे के जो दिमाग होता है उसके विकास में बाधा डालता है, उसको कम विकसित करता है। फिर pregnancy के दौरान आपको ब्लीडिंग हो सकती है जो कि बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ है। तो अगर walnut से या किसी भी नट से आप थोड़ा सा भी एलर्जिक हैं तो जो है walnut थोड़ा सा भी खाना आपको बहुत ज़्यादा ख़तरे में डाल सकता है। आपकी पूरी बॉडी में चकत्ते पड़ सकते हैं, रैशेज़ हो सकते हैं, इचिंग हो सकती है, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। तो अगर आपने walnut कभी ट्राई नहीं किया है ना तो नौ महीना और ट्राई मत करिए, क्योंकि ये ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है। तो अब walnut अगर खाना चाहिए तो कितना खाना चाहिए? देखिए, walnut जो है वो चार से पाँच जो कर्नल्स होते हैं, इससे ज़्यादा आपको नहीं खाना चाहिए एक दिन में। मतलब लगभग तीस ग्राम आपको एक दिन में walnut लेना है, इससे ज़्यादा आपको walnut नहीं लेना है। तो walnut अगर हमको खाना चाहिए तो आखिर क्यों खाना चाहिए? तो walnut में होता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड, जो कि बच्चे के ब्रेन के बहुत ही ज़्यादा जो है अच्छे से विकसित करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो अगर आपने pregnancy में walnut खाया है तो आपका बच्चा जो है बहुत ही हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा ब्रेनी पैदा होने जा रहा है। दूसरी चीज़ क्या है कि walnut के अंदर एक एसेंशियल फैटी एसिड होता है जिसको हम कहते हैं alpha linolenic acid. Alpha linolenic acid इतना कमाल का है ना कि अगर आपने इसको pregnancy में खाया है तो आपके बच्चे की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी, उसको डेवलपमेंट बहुत अच्छी होगी, मतलब वो अच्छे से बनेगा, अच्छे से बढ़ेगा। लेकिन अगर आपने डिलीवरी के बाद खाया है तो एक होता है पोस्टपार्टम डिप्रेशन, आपने सुना होगा और ख़ुद भी ये आपने जो है महसूस किया होगा, मैंने तो महसूस किया था कि ये डिलीवरी के बाद एक डिप्रेशन होता है। तो अगर आपने walnut खाया है ना, डिलीवरी के बाद अगर आप walnut खाते हैं, डिलीवरी के बाद अगर आप walnut खाते हैं तो आपको ये डिप्रेशन से फाइट करने में बहुत मदद करता है। तो हुई ना walnut बहुत कमाल की चीज़, pregnancy में भी और डिलीवरी के बाद भी, आपके बच्चे के लिए भी और आपके लिए भी। आपको पता है walnut क्या करता है कि आपकी हाई बीपी को कंट्रोल करता है, आपका जो ब्लड वेसल्स होता है उसको रिलैक्स करता है, आपकी नसों को वो रिलैक्स करता है। तो बहुत ही अच्छी चीज़ हुई। कॉपर, कॉपर जो इसके अंदर होता है वो फीटस के, मतलब आपके बनने वाले बच्चे के डेवलपमेंट के लिए और ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन ये अगर कॉपर के साथ ही साथ इसमें होता है एंटीऑक्सीडेंट। देखिए एंटीऑक्सीडेंट जो है हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, रोगों से लड़ने की हमारी पावर को बढ़ाता है। तो ये तो हुई pregnancy में बहुत ही अच्छी बात कि आप जो है बीमार ना पड़ें। लेकिन जो एंटीऑक्सीडेंट होता है ये नाइन्टी परसेंट कहाँ होता है पता है? ये जो अखरोट के ऊपर जो एक ब्राउन कलर का छिलका होता है ना, जिसको खाने पे थोड़ा सा लगता है हमको कड़वा कड़वा सा लग रहा है, हम लोग जनरली उसको निकाल के फेंक देते हैं। तो ये नाइन्टी परसेंट एंटीऑक्सीडेंट जो होता है वो इसी भूरे रंग के छिलके के ऊपर होता है, जो कि आपने पहले walnut लिया, उसको फोड़ लिया, उसके अंदर से देखिए walnut निकला है। walnut के ऊपर एक ब्राउन कलर का हल्की सी लेयर होती है, उसके अंदर नाइन्टी परसेंट एंटीऑक्सीडेंट होता है। तो जब भी खाएँ तो उसके साथ ही खाएँ। तो walnut हो गया ना आपके लिए बहुत ज़रूरी। तो आप pregnancy में जो भी खाएँ बहुत सोच के खाएँ कि आपके लिए वो हेल्दी है, आपके बेबी के लिए हेल्दी है, और आपके बेबी के ऊपर से क्या असर पड़ रहा है और कितना खाना है और कब आपको खाने से रुक जाना है। तो walnut खाइए अपने बेबी के लिए भी और अपने लिए भी, और डिलीवरी के बाद भी डिप्रेशन से फाइट करने में आप बहुत ही ज़्यादा फाइटर साबित होंगे। तो चलिए मिलते हैं किसी।